हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूँ karela Ki Sabji की रेसिपी। भरवा करेले और भी कई तरह की करेले की रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। आज हम कुछ यूनिक बनाएंगे जो टेस्टी भी रहेगा और हेल्दी भी रहेगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले करेलों को अच्छे से वॉश कर लेना है। क्वांटिटी आप अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर चार से पाँच करेले लिए हैं, जिसे आपको अच्छे से वॉश करने के बाद इस तरह से गोल स्लाइसेस में कट कर लेना है। आप चाहें तो क्यूब्स में जैसे आपको खाना पसंद है उस हिसाब से भी कट कर सकते हैं, ऐसा इजी भी रहेगा कट करने में। तो इस तरह से आपको सभी करेलों को कट कर लेना है और जिन करेलों के बीज थोड़े पके हुए हैं तो उन्हें आप निकाल भी सकते हैं या फिर आप बिना निकाले भी सब्जी बना सकते हैं। और ये देखिए, मैंने ये सभी करेले कट करके रख लिए हैं। अब आपको गैस पर लेना है एक पतीला और उसमें आपको ऐड करना है थोड़ा सा पानी। मैं यहाँ पर एक गिलास पानी ऐड कर रही हूँ। इसमें आपको करेलों को बॉईल करना है जिससे इनकी जो कड़वाहट है वो निकल जाए और आपके करेले एकदम बढ़िया डिलीशियस बन करके तैयार होंगे। इससे बिल्कुल भी कड़वे नहीं बनेंगे। और थोड़ी देर बाद आप देख पा रहे हैं पानी में उबाल आ गया है। अब आपको इसमें ऐड कर लेने हैं ये सभी कट किए हुए करेले। साथ ही एक छोटे चम्मच नमक ऐड कर लेनी है आपको इसमें और अच्छे से मिक्स कर लेना है। नमक ऐड करने से नमक के साथ करेलों के अंदर जितनी भी कड़वाहट होगी वो उबल करके करेलों में से निकल जाएगी, जिससे आपकी जो ये करेले की सब्जी है वो बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी, एकदम बढ़िया चटपटी सब्जी बन करके तैयार होगी। तो मीडियम फ्लेम पर ढक करके आपको इसे तीन से चार मिनट के लिए पका लेना है और बीच बीच में आपको इसे चलाते रहना है, मिक्स करते रहना है। और तीन से चार मिनट तक पकाने के बाद आपके जो ये करेले हैं वो पक करके तैयार हो गए हैं। आपको इस तरह से कट करके देख लेना है। पूरी तरह से नहीं पकाना है, हल्का सा कच्चापन रहना चाहिए। आप देख पा रहे हैं आसानी से कट हो रहे हैं। बस इस तरह से आपको पकाना है। तो अब आपको गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है। ये जो करेले हैं वो पक करके रेडी हो गए हैं। अब आपको करेलों को छान लेना है। इस तरह से छन्नी में से छान लेंगे, जिससे इसमें जितना भी पानी है, नमक का पानी, वो अपने साथ सारी कड़वाहट निकाल लेगा करेलों की। करेलों को छानने के बाद आपको इसे एक प्लेट में निकाल लेना है और इसे हल्का ठंडा होने के लिए साइड में रख देना है दो से तीन मिनट के लिए। और थोड़ी देर के बाद जब आपके करेले हल्के ठंडे हो जाते हैं तब आपको इसे इस तरह से हाथों से निचोड़ कर इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी बचा हुआ है वो आपको निकाल लेना है। तो इस तरह से आपको सभी करेलों को हल्के हल्के हाथों से इस तरह से निचोड़ करके इनमें जितना एक्स्ट्रा पानी है वो आपको निकाल लेना है। सभी करेले मैंने इस तरह से निचोड़ करके एक प्लेट में निकाल लिए हैं। अब बस आपको सब्जी में छोंक लगाना है। बहुत ही ईजीली और कम टाइम में ये सब्जी बन करके तैयार हो जाएगी इस प्रोसेस से। तो गैस पर आपको एक कढ़ाई लेनी है और इसमें आपको ऐड करना है थोड़ा सा सरसों का तेल। तेल को आपको अच्छे से गर्म कर लेना है। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तेल के गर्म हो जाने के बाद ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच जीरा और बारीक कट किया हुआ लहसुन आपको ऐड कर लेना है। अगर आप लहसुन खाते हैं तो आप ऐड कर लीजिएगा, वरना आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं।
लहसुन को मैंने हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भून लिया है। साथ ही मैं ऐड कर रही हूँ करी लीव्स, जिसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और बारीक कट किया हुआ दो मीडियम साइज़ के प्याज मैं ऐड कर लूँगी। करेले की सब्जी में प्याज का बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो आप चाहें थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं और आपको कम पसंद है तो थोड़ा आप कम भी डाल सकते हैं। थोड़ी देर के बाद प्याज को हल्का भूनने के बाद आपको इसमें ऐड कर लेनी है दो से तीन हरी मिर्चें। हरी मिर्च को प्याज के साथ हल्का सा भून लेने के बाद अब आपको इसमें ऐड कर लेनी है करेले जो आपने बॉईल करके रखे हुए थे, और इसे आपको प्याज के साथ कुछ देर तक इस तरह से चलाते हुए भून लेना है करेलों को। और थोड़ी देर के बाद जब आपके करेले जो हैं प्याज के साथ अच्छे से मिक्स हो जाते हैं, अब आपको इसमें ऐड कर लेने हैं ड्राई मसाले। बिल्कुल सिंपल मसाले मैं यहाँ पर ऐड करूँगी। तो ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर आपको ऐड कर लेनी है। तीखा आप अपने टेस्ट को अकॉर्डिंग थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। साथ ही ऐड करेंगे दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर और आपको स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेना है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच दरदरी कूटी हुई सौंफ, जिसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इस करेले की सब्ज़ी में। तो आपके पास अवेलेबल है तो आप डाल सकते हैं, वरना आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। सभी मसालों को आपको सब्ज़ी में अच्छे से मिक्स कर लेना है। मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच किचन किंग मसाला, सब्जी मसाला या फिर मैगी मसाला भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इसे भी आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब हम इसे ढक करके पका लेते हैं। गैस की फ्लेम को आपको लो टू मीडियम रखना है, जिससे कि सभी मसाले बिना जले अच्छे से पक जाए। और थोड़ी देर के बाद आपको इस तरह से बीच बीच में मिक्स भी करते रहना है ताकि सब्ज़ी जले ना। वैसे तो हमने करेलों को सेवेंटी टू एट्टी परसेंट तक पहले ही पका लिया था, तो बाद में आप इस तरह से कट करके देख लीजिए, जब ये पूरी तरह से पक जाएं तब आपकी जो सब्ज़ी है वो बन करके तैयार होगी। तो अभी इसमें थोड़ी सी कमी और लग रही है, इसलिए मैं फिर से इसे ढक करके पका लेती हूँ, जिससे मसाले और करेले दोनों ही अच्छे से पक जाएंगे। और थोड़ी देर और भुनने के बाद ये जो सब्ज़ी है वो रेडी हो गई है। लास्ट में आपको इसमें ऐड कर लेना है एक चम्मच आमचूर पाउडर, जिससे एकदम चटपटा टेस्ट आएगा करेले की सब्ज़ी में। आप चाहें तो जो कच्चा आम होता है उसे कद्दूकस करके भी ऐड कर सकते हैं करेलों के साथ, तब भी चटपटा टेस्ट आएगा। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है, या फिर आप थोड़ा सा नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं गैस की फ्लेम को ऑफ करने के बाद, जिससे आपकी सब्जी में एक चटपटा सा खट्टा सा टेस्ट आ जाएगा। तो इस तरह से आपकी जो ये सब्जी है वो बन करके तैयार हो गई है। गैस के फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर दिया है। आप इस सब्जी को तीन से चार दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होती है। और रोटी पराठा लंच बॉक्स में आप इसे ऐड कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, सूखी सब्जी है और ये बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी। बच्चे भी बड़े शौक से, बड़े चाव से मज़े लेकर के खाएंगे इस करेले की सब्जी को। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों आप इस डिलीशियस चटपटी करेले की सब्ज़ी का मज़ा लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।